हेलो फ्रेंड्स, मेरी किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे करोंदे का खट्टा मीठा अचार। बरसात के मौसम में करोंदे बाज़ार में बहुत ही ईजीबल ईजीली मिल जाते हैं। तो हम शुरू करते हैं इसको बनाना। तो सबसे पहले मैंने 500 ग्राम के करीब मैंने करौंदे लिए हैं। उसका जो ऊपर का डंठल है इसको हम उतार देंगे और इसको सेंटर में से कट करके और इसके अंदर जो बीज होता है उसको हम निकाल देंगे। ये ज़रूरी होता है निकालना, अगर हम नहीं निकालेंगे तो अचार का टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए आप इसका बीज ज़रूर निकाल दें। ये देखिए, ऐसे हम ऐसे सारे करौंदे कटिंग कर लेंगे। अब आप लेते समय आप इसको एक बार ज़रूर चेक करें, क्योंकि इसमें एक बहुत ही सॉफ्ट करौंदे होते हैं जिसको हमने अचार में नहीं डालना। अगर इसको आप अचार में डालोगे तो अचार ख़राब हो जाएगा। ये पूरी तरह से पक चुके हैं, इसलिए इसको हमने अचार में नहीं डालना। ये देखिए, मैंने करौंदों को कटिंग कर लिया है, अच्छे से बीज निकाल लिए हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो हमने जितने हमारे करौंदे हैं उतना ही हमने गुड़ डालना है। अगर आप थोड़ा मीठा कम खाते हो तो थोड़ा कम डाल सकते हो। तो मैंने 500 ग्राम करौंदे थे तो मैंने 400 ग्राम के करीब गुड़ लिया है। उसमें टू टेबल स्पून मैंने इसमें पानी डाल दिया है और इसको अब हम गुड़ के पिघलने तक इसको रेडी करेंगे। ये देखिए, गुड़ का सिरप बन के बिल्कुल रेडी है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम देखिए तड़का रेडी करते हैं, करौंदे का अचार शुरू करते हैं। अब हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे। अचार कोई भी हो सरसों के तेल में ही अच्छा बनता है। तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जीरा वन टीस्पून, मेथी दाना हाफ टी स्पून, सरसों दाना, सौंफ और थोड़ी सी हींग डाल देंगे। अब इनको थोड़ा सा पका लेंगे। थोड़ा सा पकाने के बाद इसमें जो हमने करौंदे कटिंग किए थे हम वो डाल देंगे। करौंदे डालने के बाद अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये अचार बहुत झटपट बन के रेडी हो जाता है और इसके बहुत ही बेनिफिट हैं। तो अब हम इसके ऊपर हाफ टी स्पून इस पर मैं नमक डाल रही हूँ। अब हम इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम स्लो करके इसको हम दो से तीन मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। दो से तीन मिनट होने के बाद देखिए करौंदे हमारे काफ़ी हद तक रेडी हो चुके हैं। हमने इसको पूरी तरह से नहीं पकाना।
तो अब हमने जो गुड़ का सिरप रेडी किया था, उसको अब हम छान के इसमें डालेंगे। कई बार गुड़ में थोड़ी गंदगी होती है, थोड़ा किरकल वगैरह होती है तो इस वजह से हम गुड़ को से छान के ही डालेंगे। इसको अब हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें स्पाइसेस डाल देते हैं। सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे ज़्यादा स्पाइसी नहीं होता, लेकिन इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। जीरा पाउडर, सौंफ पाउडर। इस अचार में धनिया पाउडर नहीं डलता, इसीलिए हमने सौंफ पाउडर डाला है। गरम मसाला डाला है, काली मिर्च पाउडर और काला नमक डाला है हमने इसमें, और थोड़ा सा हमने ग्रीन इलायची का पाउडर डाला है। अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम गैस पे हम इसको पकने देंगे। ये देखिए, अब हम थोड़ा सा जो चाशनी हमारी रेडी हुई है गुड़ के, उसको अब हम थोड़ा सा लेंगे। और जब हमें लगे कि इसमें एक तार की चाशनी बन रही है, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए एक तार की चाशनी आ रही है, तो इस, इसका मतलब है हमारा जो अचार है बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको बंद कर लेंगे। इसको ना बहुत पतला करना है, इसको ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना। ये देखिए ठंडा होने के बाद ये कितना गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसको कांच के कंटेनर में भर लेंगे और जब ये पूरा ठंडा हो जाए तब आप इसको कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में इसको भर के रखिए और एक साल तक ये अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। आप इसको एंजॉय करें। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.